उत्तराखंड के कई जिलों में बर्फबारी का लोगों ने जमकर मजा उठाया। राज्य के कई जिलों में बर्फबारी के बाद भारी संख्या में सैलानी उमड़ पड़े हैं, जिसके बाद सैलानियों ने जमकर बर्फबारी का मजा लिया।
इस सीजन की दूसरी बर्फबारी है ये श्री बद्रीनाथ धाम में। हम सब लोग एंजॉय कर रहे हैं इस नज़ारे को, और जो जितने यात्री हैं, टूरिस्ट लोग हैं, वो भी काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं।
जबकि निचले इलाकों में पूरे दिन बारिश होती रही है। बारिश और बर्फबारी के चलते अब प्रदेश भर में भीषण ठंड पड़ रही है। कई इलाकों में तापमान शून्य से नीचे पहुंच गया है। मौसम विभाग ने आज ज्यादातर इलाकों में कोल्ड डे कंडीशन के आसार जताए हैं। बारिश और बर्फबारी से सभी इलाकों के तापमान में तीन से सात डिग्री तक की कमी दर्ज की गई है। बर्फबारी के बाद पहाड़ी क्षेत्रों में पाला पड़ने से ठिठुरन भी बढ़ गई है। ऊंचाई वाले इलाकों में दिन में कई दौर की बर्फबारी हुई। निचले क्षेत्रों में शुक्रवार तड़के से ही बारिश शुरू हो गई थी, जो रुक रुक कर पूरे दिन जारी रही। राजधानी देहरादून में आज सुबह की शुरुआती बादलों के पहरे के बीच हल्की धूप खिल आई है, जिससे हाड़ कपा देने वाली ठंड से कुछ राहत मिली है। रुद्रप्रयाग में रात भर रुक रुक कर बारिश होती रही। वहीं केदारनाथ धाम में छह फीट से अधिक बर्फ जम गई है। द्वितीय केदार मदमहेश्वर, तृतीय केदार तुंगनाथ समेत चोपता, तुगलबिता, सारी, कालसीला समेत जनपद के तीस से अधिक गांव बर्फ की आगोश में हैं। श्रीनगर सहित राज्य के सभी इलाकों में फिलहाल बारिश थमी हुई है। हालांकि हल्के बादलों से कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। I T B P से मिली जानकारी के अनुसार गुंजी में आठ सेंटीमीटर, काला पानी में पंद्रह सेंटीमीटर, नाभि डाग में उनतालीस सेंटीमीटर, कोटी में चालीस सेंटीमीटर बर्फबारी हुई है। गुंजी में माइनस दो, काला पानी में माइनस पाँच, कोटी में माइनस दस डिग्री तक तापमान पहुंच गया है। काला पानी से करीब बीस किलोमीटर आगे तक काली नदी पूरी तरह से जम गई है। फिलहाल मौसम विभाग ने दिसंबर में और ठंड बढ़ने के आसार जताए हैं। नेशन वन से प्रमेश मनोड़ी की रिपोर्ट।
नेशन वन की खबरों के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पसंद आई वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन करें W W W dot nation one dot T V पर। अधिक जानकारी के लिए आप हमें Twitter, Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें नेशन वन के साथ।